क्या आप ये सोच रहे हैं कि मैं जॉब तो कर रहा हूँ लेकिन मेरे पास दो तीन घंटे एक्स्ट्रा हैं जिससे मैं कुछ ज़्यादा कमाई कर सकता हूँ? क्या आपको लगता है कि आप अपना काफ़ी समय और एक्स्ट्रा दे सकते हैं जिससे आपको इस साइड में ही अर्निंग की प्रोसेस चालू कर सकें? यदि आप इन सारे सवाल के जवाब चाहते हैं तो आज इस वीडियो को आप देखिए। मेरा नाम है अश्विनी तिवारी और मेरे YouTube channel government job for you में आपका स्वागत है। इसमें मैं हमेशा आपके लिए ऑनलाइन अर्न मनी के रिलेटेड, गवर्नमेंट जॉब के टीचर्स से रिलेटेड, स्टूडेंट से रिलेटेड और पेरेंट्स से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस अपलोड करते रहता हूँ। टाइम टाइम पर आपको बहुत अच्छी और ज़रूरी जानकारियाँ जो आपसे जुड़ी हैं वो मिलती रहेंगी, पर ये तभी मिल सकती हैं जब आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब आप इसलिए करेंगे कि आने वाले समय में जो भी बेहतरीन आइडियाज़ और मेथड्स हैं वो आप तक सबसे जल्दी पहुंच पाएँ। अब हम बात करना स्टार्ट करते हैं कि वो कौन सी स्ट्रेटेजी है जिससे सारे स्टूडेंट्स मिनिमम क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ चाहिए और उसके बाद जो भी स्टूडेंट ये चाहते हैं कि वो कुछ अर्न करना चाहते हैं, अर्न करने का सबसे बड़ा उद्देश्य ये है कि आप अपने पाँव पे खड़ा होना स्टार्ट कर दें। पाँव पे खड़ा होने का उद्देश्य ये है कि आप कुछ ऐसा काम करें जो आपके भविष्य को भी बनाते चला जाए और आप में कुछ ऐसी आदतें जनरेट हो जाएं जिससे आप जहां पर काम कर रहे हैं वहां से रुपए भी मिले, रिस्पेक्ट भी मिले और आपके फ्यूचर प्लान्स बनते चले जाएं। क्योंकि एक तो बहुत, एक तो बहुत अजीब सी दिक्कत है हमारे देश में कि गवर्नमेंट जॉब्स निकलते कभी हैं, भरते कभी और जाए जाते हैं, एग्ज़ाम्स कभी और लिया जाता है, रिजल्ट आते आते तीन चार साल लग जाते हैं और नौकरी मिलते मिलते तो जो सोचा था और जो मिला उसके बीच बहुत बड़ा टाइम डिफरेंस हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें ओवरकम कैसे की जा सकती हैं जब हम खुद को इस लायक बना लें कि गवर्नमेंट जॉब की तैयारी हम साइड बाय साइड चलने दें और बचे हुए समय में हम कुछ ऐसा काम स्टार्ट कर दें जो हमारी स्किल से और रिलेटेड हमारे इंटरेस्ट से बहुत ज़्यादा मेल खाता हो। हम बात करते हैं 20 साल की एज से जो स्टूडेंट्स हैं और जो जॉब सर्च कर रहे हैं उनसे। आप कहाँ जॉब कर सकते हैं? आप जॉब कर सकते हैं ऑनलाइन और ऑफलाइन ट्यूशन पढ़ाकर। अब मैं डिफरेंस कर देता हूँ इसमें। ऑनलाइन ट्यूशन का मतलब रहता है जो ट्यूशन आप मोबाइल के थ्रू पढ़ा सकते हैं, यदि आपके पास लैपटॉप और पीसी नहीं है तो आप मोबाइल के भी थ्रू पढ़ा सकते हैं, और या फिर ऑफलाइन जॉब जो किसी स्कूल में आप पढ़ा सकते हैं या किसी स्कूल के स्टूडेंट को आप एज ए ट्यूशन ले सकते हैं। ये ट्यूशन कैसे ले सकते हैं ये बात तो आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। सीधा सा काम है, आप किसी भी स्कूल के कुछ स्टूडेंट्स को अटैच कर लें अपनी ट्यूशन क्लासेस में और उनके जो भी क्लासेस हैं nursery, K G one, K G two या क्लास ट्वेल्थ तक की, यदि आपका क्वालिफिकेशन उन स्टूडेंट्स को ट्यूशन पढ़ाने के लिए एकदम परफेक्ट है तो आप बिल्कुल पढ़ा सकते हैं उनको ट्यूशन। तो ये तो हुई ऑफलाइन ट्यूशन की। मैं बात करता हूँ अब ऑनलाइन ट्यूशन की। तो ऑनलाइन ट्यूशन से रिलेटेड ऐसी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जिसमें एक है vedantu। तो vedantu में आप किस तरह से रजिस्टर करेंगे ये चीज़ें मैं आपको अभी बता देता हूँ। चलिए हम कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं और ये देखते हैं कि vedantu में किस तरह से रजिस्टर किया जाता है।
आप गूगल डॉट कॉम में
vedantu की वेबसाइट पर ओपन कर लेते हैं। ये आप पहुँच गए vedantu की वेबसाइट पर। यहाँ पर यदि आप टीचिंग करना चाहते हैं तो become a become a teacher पर प्रेस कर दीजिए। ऐसा कर लेने पर अप्लाई नाउ आता है और आप इस तरह से यहाँ पर अपना फुल नेम लिख सकते हैं, first name last name, male या फीमेल, अपनी मेल आईडी, फ़ोन नंबर मतलब कि मोबाइल नंबर। यहाँ से अपना हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आप चूज़ कर सकते हैं जो आपने अर्न किया है। यहाँ स्पेशलाइज सर्टिफिकेट यदि कोई है आपका तो आप लिख सकते हैं इसमें, या आपका स्पेशलाइजेशन कौन कौन सा सब्जेक्ट है उसके बारे में बता सकते हैं। यदि आपको टीचिंग एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर ईयर अपने शो कर सकते हैं, यदि नहीं है तो लेस देन वन पर आप टिक कर सकते हैं। इसके बाद आपको प्राइमरी सब्जेक्ट ऑफ टीचिंग जो है वो चूज़ करना होता है, जिसमें आप ये डिसाइड करते हैं कि आपको कौन सा सब्जेक्ट अच्छी तरह से पढ़ाना आता है और इंटरेस्टिंग है आपके लिए। आप चाहें तो आप सेकेंडरी सब्जेक्ट भी चूज़ कर सकते हैं, जिससे एक से ज़्यादा सब्जेक्ट्स पे आप पढ़ा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आती क्लासेस, कौन से क्लास के बच्चों को, कौन से स्टैंडर्ड के बच्चों को आप पढ़ाना चाहते हैं उसके बारे में आप चूज़ कर सकते हैं यहाँ से। इसके बाद कौन से बोर्ड का आपको स्टूडेंट्स आप कंफर्टेबली पढ़ा सकते हैं, उस बोर्ड्स का चयन आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद वीक डेज जो है मंडे टू सैटरडे, उसमें आप कितने घंटे पर डे क्लासेस ले सकते हैं इसका चुनाव आप यहाँ पे कर सकते हैं। वीकेंड मतलब संडे जो है वहाँ पर उसमें आप कितने घंटे ले सकते हैं क्लास, उसका आप चुनाव कर लेते हैं। अवेलेबल टाइमिंग क्या रहेगी आपकी, आप यहाँ से चुन सकते हैं। इसके बाद करंट ऑक्यूपेशन में आप किस तरह से चुनना चाहेंगे अपने आप को, फुल टाइम टीचर हैं आप, फ्रीलांसर हैं आप, या वर्किंग प्रोफेशनल है, कॉलेज स्टूडेंट हैं, या कहीं काम नहीं करते, या अदर। इस तरह से आप अपनी कैटेगरी चूज़ कर लेते हैं। मंथ, डे और ईयर, इस तरह से आप डेट ऑफ बर्थ डालते हैं। आपके पास किस तरह का कनेक्शन है आप यहाँ से वो चूज़ कर लेते हैं। डाउनलोड स्पीड, अपलोड स्पीड और इसके साथ स्क्रीनशॉट जो ये बताता है कि आपका कनेक्शन किस तरह का है, उसका आप एक स्नैपशॉट लेके यहाँ पर अपलोड कर लेते हैं। आप vedantu से किस प्रकार जुड़ना चाहते हैं इसके बारे में आप ये वाला ऑप्शन यहाँ से चूज़ कर लेंगे। आपकी करंट लोकेशन, आपका घर कहाँ पर है उसके बारे में आप अपने सिटी का नाम डाल सकते हैं। जितने भी एस्टेरिक्स हैं ये मैंडेटरी हैं, इसलिए इनको भरना बहुत ज़रूरी है। How do you come to know about vedantu, आपने vedantu को किस प्रकार जाना, इंटरनेट से, यूट्यूब से, किसी दोस्त के नाम से, एडवर्टाइजमेंट से, जैसा भी आप।
इसके बाद आप एक रिज्यूम अपना बना के यहाँ पर फाइल अपलोड कर देते हैं और सबमिट ऑप्शन पर टिक कर देते हैं। जब आप यहाँ से सबमिट कर देते हैं तो वो आपकी मेल आईडी उनके पास चली जाती है, ये पूरा डेटा उनके पास चला जाता है और उसके बाद वो आपसे ईमेल के द्वारा कांटेक्ट करते हैं। इसके बाद वो आपका एक डेमो अरेंज करवाते हैं और उसके बाद वो आपको ट्रेनिंग देते हैं। इस तरह से आपका लाइव सेशन कंप्लीट होता है और आप एलिजिबल हो जाते हैं एज ए टीचर vedantu में पढ़ाने के लिए, जिसके बाद आपके अकाउंट में सैलरी आती पर मंथ और इसकी सैलरी काफ़ी अच्छी होती है। इसकी स्टार्टिंग लगभग 15 से 20 हज़ार से स्टार्ट होती है यदि आप 2 से 3 घंटे पर डे पढ़ाते हैं, मंथली सैलरी मिलती है और ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। आपने देखा कि vedantu में किस तरह से रजिस्टर किया जाता है। अब मैं सेकंड टेक्निक की बात करता हूँ, जो है यदि आपको पढ़ाई में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है, आप कुछ ऐसा काम चाहते हैं जो काफ़ी सरल हो, सिंपल हो और आप जॉब के बचे हुए समय में भी कर सकते हैं इस चीज़ को, वो दूसरी टेक्निक है आप अपनी art and craft class start कर सकते हैं। अपने मोहल्ले में या अपनी सोसाइटी में जहाँ पे भी आप रहते हैं, वहाँ के कुछ ऐसे छोटे-छोटे बच्चे जो अपना टाइम पास करने के लिए और कुछ नई स्किल्स सीखने के लिए, अ, सीखना चाहते हैं, उन बच्चों को आप, अ, हैंड राइटिंग क्लास ले सकते हैं या फिर आर्ट एंड क्राफ्ट क्लासेस ले सकते हैं। इस तरह की जो छोटी-छोटी एक्टिविटी से रिलेटेड क्लासेस रहती हैं वो आप बिल्कुल स्टार्ट कर सकते हैं। और इसके लिए बहुत अच्छी टेक्निक है, अ, आप गूगल फॉर्म बना सकते हैं और गूगल फॉर्म के ज़रिए उन लोगों को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। उनका इंटरेस्ट आप गूगल फॉर्म में कनेक्ट करके ले सकते हैं। यदि आपको गूगल फॉर्म कैसे बनाना है ये नहीं पता है तो आप कमेंट्स करके बोलिए, मैं आपको बिल्कुल इसके बारे में एक सेपरेट वीडियो वैसे तो बनाने ही वाला हूँ, आपके कमेंट्स मिलेगी तो और थोड़ा सा मोटिवेशन हो जाएगा। तीसरी अपनी टेक्निक है कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ जो आप स्कूल में अप्लाई करके अपनी अर्निंग को बढ़ा सकते हैं, अपनी अर्निंग को स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे कि कराटे क्लासेस हुई, सिंगिंग, डांसिंग और एनुअल फंक्शन में बहुत सारे स्कूल्स ये चाहते हैं कि उनके बच्चों को डांस सिखाया जाए, उनके बच्चों को कुछ क्यूरिकुलम एक्टिविटीज़ में बहुत स्ट्रांग बनाया जाए, नाटक सिखाया जाए। और कुछ स्कूल्स ये भी चाहते हैं कि वो आपको एक साथ रुपए दे देंगे और आप उसी रुपए में उनको पूरे साल उनके बच्चों को वीकली एक डेज में निश्चित करके 2 या 3 घंटे के लिए आप आएँ, उनको डांस सिखाएँ और इस तरह से उनके बच्चों को एक्सपर्ट बना दें। कभी-कभी स्कूल्स वाले ये भी ट्राई करते हैं कि आप स्कूल में केवल 1 घंटे के लिए आएँ, एक वीक में बच्चों को कुछ नया सिखाएँ और इसके बाद इसके एवज में वो पूरे साल का आपको कुछ एक पर्टिकुलर अमाउंट दे सकते हैं। तो इस तरह से भी आप किसी स्कूल में अप्रोच कर सकते हैं। इसके लिए करना बहुत सिंपल है। इसके लिए आपको एक सिंपल रिज्यूम बनाना है। रिज्यूम एम एस ऑफिस वर्ड में बहुत सारे रिज्यूम टेम्पलेट्स अवेलेबल हैं। इसके ऊपर भी मेरा एक वीडियो बहुत जल्दी आने वाला है, तो आप प्लीज़ उसे देखिए।
आप रिज्यूम बनाए, आपने अपने डॉक्यूमेंट फिट किए, आपने अपना इंटरेस्ट लिखा उसमें, और इस तरह से यदि आप कुछ करते हैं, जैसे आप डांस करते हैं, आप ड्राइंग करते हैं, पेंटिंग करते हैं, आर्ट एंड क्राफ्ट करते हैं या कोई छोटी मोटी एक्टिविटीज़ करते हैं, तो उनके टेस्टिमोनियल्स आप क्या क्या कर चुके हैं या किस तरह का आपका है, आप वीडियो या फोटो के जरिए उन स्कूल्स में अपने रिज्यूम के साथ भेज दीजिए। होगा क्या? ये होगा इसका फ़ायदा कि जो भी स्कूल्स आपके इस तरह की चीज़ों को देखता है, एक्टिविटीज़ को देखता है और आप उससे लगातार कनेक्ट रहते हैं, तो वो आपको डायरेक्टली अप्रोच करते हैं। पहले हो सकता है कि आपकी अर्निंग बहुत कम हो या हो सकता है कि आपको ये चीज़ समझ में ना आए कि आप किस तरह से उनसे अपने सैलरी के बारे में बातें करें। उसके लिए एक बिल्कुल सिंपल टिप्स है, आप उनसे जाके सीधे ये बोल सकते हैं कि सर मैं पहले पंद्रह दिन आपको फ्री में सर्विसेज दूंगा, या अपनी एक से दो महीने की महीने की जो चार पाँच छः क्लासेस हैं वो आप सबसे पहले आप मुझसे ले लीजिए, डिसाइड कर लीजिए कि आपके बच्चे कितना प्रॉफिटेबल हैं इस चीज़ से, और यदि आप उस हिसाब से आपका क्या सिस्टम बोलता है, आप कितना पे करना चाहते हैं, आप अपने सिस्टम के अनुसार दे सकते हैं। इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि आपका डेली का जो पाँच और छः घंटे का समय कंजम्प्ट हो रहा था वो खत्म हो गया। अब आप क्या कर सकते हैं, दो से तीन घंटे वीकली क्लासेस लेने के लिए आप एक से दो स्कूल अप्रोच कर सकते हैं, जहां पर पास-पास के दो स्कूल आप पकड़ लीजिए, डेढ़ डेढ़ घंटे किसी भी वीक में आप एक दिन चले जाइए। यदि आपके पास इस तरह की कोई एक्टिविटीज़ हैं, कुछ नहीं पता तो यूट्यूब ओपन करिए, आर्ट एंड क्राफ्ट की चीज़ें सीख लीजिए। यदि आप लड़की हैं तो, यदि आप लड़के हैं तो उनके लिए और एक टेक्निक है। आप यदि बॉयज़ हैं, ट्वेल्थ पास हैं और ग्रेजुएशन करने जा रहे हैं, साथ में आपको ये लग रहा है कि आप कुछ अर्निंग करें, तो सबसे अच्छी बात यह है कि आप सर्वे कर सकते हैं स्कूल के। स्कूल को स्टूडेंट्स की सख्त ज़रूरत रहती है, किसी भी स्कूल को, किसी इंस्टीट्यूट को भी स्टूडेंट की बहुत ज़रूरत रहती है। स्कूल में जाके अप्रोच कर सकते हैं कि सर मैं अपने मोहल्ले का पूरा सर्वे करके आपको दे सकता हूं, या फिर मेरे पास जो दो से तीन घंटे हैं मैं इसमें आपके सर्वे का काम कर सकता हूं, या कोई इन्फॉर्मेशन जो काफ़ी स्टूडेंट्स या पेरेंट्स तक पहुंचाना है उसको मैं कर सकता हूं। या फिर एक काम कर सकते हैं आप कि आप online form यदि भरना जानते हैं तो आप चार पाँच छः स्कूल से कनेक्ट हो जाइए, उन्हें कॉल कर लीजिए और उनसे बोलिए कि आपके जितने भी आरटीई के फॉर्म हैं वो मैं भरूंगा, आरटीई की जानकारी जो समय-समय पर लगती है ऑनलाइन वो भी मैं भरने तैयार हूं। इसके लिए आपको कहीं भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप साल भर का मुझे कुछ एक नॉमिनल अमाउंट आप फिक्स कर लीजिए, जैसे चार सौ या पाँच सौ रुपये, जब पूरे साल का हो जाएगा कंप्लीट तो आप पाँच सौ रुपये उनसे ले सकते हैं, क्योंकि ये अमाउंट बहुत छोटा है और ये काम भी बहुत छोटा है। तो इस तरह से आप ये दोनों चीज़ें बहुत अच्छे से मेंटेन कर सकते हैं। और ये टेक्निक मैं अपने अनुभव से बता रहा हूँ, ये बिल्कुल प्रैक्टिकल है, क्योंकि होता यह है कि जब कुछ इस तरह से आप प्राइवेट और गवर्नमेंट स्कूल से भी कनेक्ट हो सकते हैं, आप गवर्नमेंट स्कूल के भी इस तरह के छोटे-छोटे प्रोजेक्ट्स ले सकते हैं और वहाँ पर अप्रोच कर सकते हैं।
अब बात आती है कि आपको उन स्कूलों की लिस्ट कहाँ से मिलेगी और आप किस तरह से कनेक्ट होंगे। Just dial dot com.
दोस्तों जस्ट डायल डॉट कॉम के थ्रू आप बहुत जल्दी अपने लिए जॉब सर्च कर सकते हैं, क्योंकि इस वेबसाइट के थ्रू आप इस तरह से होम स्क्रीन देख सकते हैं। यहाँ पर आप अपनी लोकेशन को चूज़ कर सकते हैं और अपनी लोकेशन के अनुसार आप स्कूल को चूज़ कर सकते हैं। जैसे ही आप स्कूल को चूज़ करते हैं, आप अपनी लोकेशन के बारे में बता सकते हैं, डिस्टेंस जितना आपको चाहिए उतना आप चूज़ कर सकते हैं। लोकेशन और डिस्टेंस से आप इंक्वायरी कर सकते हैं स्कूल्स की, क्योंकि जो भी स्कूल आप रिलेवेंट स्कूल्स देखना चाहते हैं उसके बारे में पूरी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी और वो भी फ्री में। तो आप इस तरह से जितने भी कॉलेजेस और स्कूल्स हैं उनकी जानकारी, उनका कॉन्टैक्ट नंबर, उनके बारे में, उनका रूट फाइंड आउट कर सकते हैं और इस तरह से उन स्कूलों और कॉलेजेस में आप कनेक्ट हो सकते हैं।
ये एक ऐसी वेबसाइट है जिसमें आप जैसे ही जस्ट डायल में जाते हैं, स्कूल्स लिखते हैं, तो जो स्थान है आपका उसमें आप उन स्कूलों की लिस्ट देख सकते हैं। वहाँ पर आप अप्रोच कर सकते हैं, उनका मेल आईडी पर आप अपने रिज्यूम को सेंड कर सकते हैं, आपको जाने की भी ज़रूरत नहीं है। आप ऑनलाइन फ़ोन लगा के उनसे फ़ोनिक इंटरव्यू के लिए बोल सकते हैं और रिज्यूम को देख के तो वो वैसे भी आपको अप्रोच करेंगे ही, यदि आपके रिज्यूम में वो सारी बातें रहेंगी। यदि आप बिल्कुल फ्रेशर हैं तो जैसा मैंने आपको बताया कि कुछ ऐसी कुछ एक्टिविटीज़ आप में जो चीज़ें हैं आप उनको बता सकते हैं कि सर मैं ये कर सकता हूँ, सर मैं ऑनलाइन फॉर्म भर सकता हूँ, सर मैं सर्वे कर सकता हूँ, सर मैं आर्ट एंड क्राफ्ट क्लासेस ले सकता हूँ आपके वीक में एक बार, या फिर आप में कोई ऐसा हुनर है जो आप ये चाहते हैं कि बच्चों को ये होना चाहिए, जैसे योगा। योगा आप सीख लीजिए और योगा क्लासेस ले सकते हैं। इससे रिलेटेड बहुत सारे जो छोटे स्कूल्स रहते हैं या मीडियम लेवल के स्कूल्स रहते हैं जिसमें लगभग दो से तीन हज़ार स्ट्रेंथ रहती है, वो ये चाहते हैं कि अपने बच्चों को वो योगा ट्रेनिंग दे, वो उनके बच्चों को बाल विकास टीचर बनाना चाहते हैं जिसमें उनके पास बहुत सारे एटिकेट्स हों, मैनर्स हों। तो ये मैनर क्लासेस भी आप वीक में एक या दो क्लासेस ले सकते हैं और अपनी अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। ये वो तरीके बताए हैं मैंने आपको जो आपके भविष्य को भी बनाने के लिए बहुत उपयोगी हैं, कामगार सिद्ध हैं। मैंने आपको ऐसे कोई तरीके नहीं बताए हैं जो क्विक शॉर्ट रुपीज़ फटाफट कमाने के तरीके हों, क्योंकि इन तरीकों में जाके लंबे समय तक हम चल नहीं सकते हैं। जबकि जो मैंने ये तरीके बताए हैं इसमें हमें रिस्पेक्ट भी मिलेगा, रुपए भी मिलेंगे, हमारी रुचि भी बढ़ेगी, और क्योंकि ये पूरा के पूरा जो है वो डायमेंशंस फिक्स है एजुकेशन पे, तो आप यदि गवर्नमेंट जॉब की भी तैयारी कर रहे हैं तो आप उन स्कूलों में जाके जब टीचिंग करते हैं, एनसीईआरटी की बुक खुद भी पूरी की पूरी चाट जाइए, आपका गवर्नमेंट जॉब बिल्कुल पक्का है। यदि आप ये चाहते हैं इंग्लिश आपको पढ़ना है, आपसे नहीं बनती, आप उसके टीचर बन जाइए, कुछ छोटी मोटी इंग्लिश स्पोकन क्लासेस ले लीजिए, अपने आप को फिट बना लीजिए। यूट्यूब में हर चीज़ अवेलेबल है, आप उससे पढ़िए, बुक्स पढ़िए और अपने आप को फिट कर लीजिए।
इस पूरी ट्रेनिंग में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगना है। इस पूरी ट्रेनिंग में आपको लगेगा मुश्किल से एक वीक, अधिक से अधिक 21 दिन, अधिक से अधिक एक महीना, अधिक से अधिक दो महीने। लेकिन दो महीने के बाद आप किसी न किसी जॉब को लेने के लायक हो जाएँगे। वैसे तो मैं ये बात जानता हूँ कि आप यदि ये वीडियो देख रहे हैं, इसका मतलब ही ये है कि आप बहुत लायक तो हैं, नहीं तो आप यहाँ तक पहुँच ही नहीं पाते, क्योंकि जिन चीज़ों को हम देखते नहीं हैं और ना ही देखना चाहते हैं वो चीज़ें हमारे पास सामने कभी आती भी नहीं हैं। लेकिन ये बात मुझे विश्वास है कि आप यदि इस वीडियो को देख रहे हैं तो डेफिनेटली आप बहुत अच्छा कर सकते हैं। All the very best.